वेलकम बैक टो माई चैनल और आज की वीडियो में बात करने वाली हो फेशल मसाज के बारे में फेशल मसाज की जो बेनेफिट्स हैं वो तो हम सब लोग जानते ही है कि इतनी ज़्यादा इंपोर्डन होते हैं हमारे लिए लेकिन उसके लिए हमें पारजर में जाके बहुत ज ब्लड शर्कुलेशन है उसको भी इंप्रूफ करेगा आपको डार्क स्पोर्ट है आपकी स्किन डल हो गई है ब्राइटनेस और ग्लो जो गहीं खो गया है तो इस मसाज को करने से आपकी जो बी खोया वह ग्लोव हो वापस आ जाएगा और आपकी जो जो स्कीन वो काफी ब के लिए भी बिल्कुल सेफ है लेकिन अगर आपती स्किन बहुत ज्यादा ओईली है तो आप ओईल के साथ थोड़ा सा एलोवेरा जेल भी मिक्स कर सकते हैं और इस मसाज में हम अपने फेस के जितने भी पार्ट्स है उन सबको इन्वाल्फ करेंगे मतलब हम आइस से लेकर नो अगर आप इतना भी याद रखते हैं और इन मोशन के साथ इस फेशल मसाज को करते हैं तो आपको बहुत सारे स्टेप्स को याद रखने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल इसी और बिल्कुल सिंपल हो जाएगा आपके लिए सबसे बहले आपको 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 अपनी बिल्कुल क्ली होने चाहिए इन फेक्ट अगर आपको मसाज करने से पहले अपने फेश को एक्फोलियेट कर ले तो इस मसाज को बहुत जारा बेनेफित आपको मिलेगा और हम स्टार्ट करते हैं अपने नेक से आपको अपने नेक पे इस ओयल को अपलाए करना है और फिर आपको कम से कम वन मिनिट तक आपको अबवट जो है वो मसाज करनी है जिस तरीके समय कर रहे हूं आपको इसी मोशन में अराम से आपको बिल्कुल भी जारा स्ट्रेस नहीं देना है अपनी फिंगर्स को आपको फिंगर्टिप्स के साथ ही मसाज करनी है आपको बिल्कुल और फिर आपको अपने पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई करने के बाद आपको अपनी फिंगर टिप से अपने फेस को ऐसे टाप करना है इससे जो आपके फेस का ब्लड सर्कुलेशन है वो काफी इप्रोब हो जाएगा और आपका फेस जो है वो मसाज रेडी हो जाएगा आपको gross feet की problem है, आपको fine line की problem है, आपको wrinkles की problem है, इन सब में ये massage होए, वो बहुत जादा beneficial है, in fact, अगर आपको किसी तरह का stress है, तो उसमें भी ये massage होए, वो बहुत जादा useful होगी, अखरेंगे हम cheeks के साथ, और आपको इस तरह से downward से उपर की तरफ अपने hands से massage करनी है, इस से आपका face जो है, वो काफी lift होगा, काफी slim भी हो जाएगा आपका face, तो इस तरह से आपको कम से कम एक मिनट तक करना है, और उसके बाद next step है, वो है हमारा laughing lines, और laughing lines के लिए हमें upward, बना जैसे आपको बताया है, कि एक massage होती है, वो upward होती है, एक होती है outward, तो हमें laughing lines के लि में थोड़ा सा coconut oil लीजिए, अपने fingers के बीच में उसको अचे से रफ कीजिए, और अब आपको अपने ears से start करते हुए, circular motion में अपने cheeks की massage करनी है, इससे आपका face का जो glow है, वो काफी हद तक improve होगा, काफी glow ही हो जाएगा आपका face, आपकी skin जो हो काफी जारा tight हो जाएगी अब आपको इस तरह से अपने face को massage करना है, इससे आपकी अगर skin saggy हो गई है, तो वो ठीक हो जाएगी, आपका face जो हो काफी lift होगा, काफी tone हो जाएगा, काफी slim लगेगा आपका face, और आपकी skin जो हो काफी youthful हो जाएगी इस बार क्या होता है, जो हमारे lips की जो line होती है, ये बहुत जारा drooping हो जाती है, मतलब देखने में पता नहीं चलता, पर अगर हम गौर करें तो ये जो line है, जो जिसको की straight होना चाहिए, वो काफी जारा drooping हो जाती है, तो उसके लिए आपको अपने face को again circular motion में में मसाज कर इस से आपकी lips की line और laughing line है, ये जो है काफी जादा vanish हो जाएंगे आपके face से, और अगर आप पूरे face में सिर्कुलर मोशन में मसाज करते हैं, तो वो massage भी जो है, वो बिल्कुल enough है, नेक, cheeks और lips की बाद हम आते हैं अपनी nose की तरफ, और ये जो मारी nose होती है, ये काफी जा पहले अपनी fingers के tip से, इस तरह से अपने nose की massage करनी है, बहुत ही simple massage है, आपको one minute तक इस तरह से massage करनी है, जादा pressure नहीं देना है अपनी nose पे, और उसके बाद आपको अपनी nose है, उसका ये जो point है, इसको pinch करते हुए नीचे की तरह इस तरह से आना है, इससे आपकी nose का जो blood circulation बहुत ही जारा improve होगा, आपकी nose पे अच्छी वाली shine जो है वो आ जाएगी, और lastly आपको finger से इस तरह से अपनी nose को rub करना है, अब हम आते हैं अपने face के सबसे important part पे, जो की है हमारा eyes और हमारा forehead, सबसे जादा जो हमारे face का expressive part होता है, वो यही होता है eyes और forehead, क्योंकि stress के और थाकान के सबसे जारा science जो है, वो हमें eyes पे ही दिखते हैं, तो अब हम दखेगे कि हमें eyes की massage कैसे करनी है, actually eyes के जो, यह जो दो points होते हैं, बहुत ही important points होते हैं, इनको हम बोलते lymph nodes, हमारे face के जितना भी toxin होता है, वो lymph nodes होते हैं, वो drain कर देते हैं, इसलिए हमें इन points को ध् अपनी finger से, actually, अगर हमें eyes की massage करनी है, तो हमें हमेशा ring finger को use करना है, आपको क्या करना है, आपकी जो eyebrow की arc होती है, यहां से start करते हुए, circular motion में यहां तक जाना है, और lymph node पे आके, सारा जो भी toxin हो आपका train हो जाएगा, यानि कि आपको यहां से अपनी massage start करनी है, और यहां आपको cross feet हो गया है, यहां पे तो आपको हलक का circular motion में one minute तक massage करनी है, इस तरह से, आपको बिल्कुल भी stress नहीं देना, क्योंकि eyes का जो part होता है, वो बहुत जाला sensitive होता है, अब आपको अपने thumbs को इस तरफ रखना है, इस तरह से, इस से क्या होगा, आपका जो balance या pressure का वो अगें ring finger से आपको इसी तरह से massage करनी है, आपको eyebrow से start करते हुए अपने lymph nodes तक आना है, इस से आपकी face में काफी brightness जो हो आ जाएगी, आपको फिर से अपनी ring fingers को लेना है और इस तरह से अपने eyes के जो lower area है, उसकी massage करनी है, हलके हाथों से, और इस से जो होगा आपकी eyes की जो puff आपको इस तरह से अपनी eyebrows की massage करनी है, और यह बहुत ही अच्छा step है, stress को दूर करने के लिए, और इसके बाद हमारा जो eye और ear का area होता है, उसके बीच के area को हम होते है temple area, और अब हमको अपने temple area की massage करनी है, इस तरह से circular motion में, और अब lastly, जो हमारा forehead है, कई बार उसमें जो wrinkles की problem आजाती है, fine lines आजाती है, इस तरह से हम लोग करते हैं, तो क्योंकि वो lines horizontal होती है, इसलिए हम उसके लिए, जो massage है, वो vertical motion में करेंगे, इस तरह से, इस सारे steps जो है, आपको कम से कम 30 seconds से लेके 1 minute तक करने है, और जो हमारे eyebrows के बीच में कई पार इस तरह से front lines आजाती है कई पार जो लोग बहुत आरा गुसा करते हैं उनको, तो उसके लिए हमें इस तरह से massage करनी है, so guys अगर आप भी try करते हैं, इन simple massage के steps को अपने घर पे, तो आपकी जो skin है, वो काफी youthful हो जाएगी, बिलकुल tone हो जाएगी, tight हो जाएगी, आपको dark spots की problem है, वो भी दूर हो जाएगी, in fact, आपके जो skin का blood circulation है, वो बहुत ही जाएदा इंप्रूव होगा, और उसके विजए से आपकी skin जो हो बहुत आरा glow और bright thing, जो हो जाएगी, और आप भी try कीजिए इन steps को अपने घर पे, हो मुझे बताईए कि क्या कुछ फरक बढ़ा, आपके face पे कुछ निख अधर आएगा, और वीडियो को पूरा देखने लिए thank you so much guys, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, वीडियो पसंद आए तो like और share ज़रू करें, मैं मिलती हूँ आपको अपने अगले वीडियो में guys, सब तक लिए bye bye, take care